हलो फ्रेंड्स, वीलकम टो माई यूटूब चैनल फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे ओनियन टोमेटो सेंडविच जो खाने में बहुत ही टेस्टी है और बनाने में बहुत ही आसान इसमें आपको बाहर से कुछ भी नहीं लाना है घर की ही चीजों से बहुत ही अच्छी सेंडविच बन के तयार हो जाती है तो चलिए फिर देर किस बात की इसी बनाना सुरू करते हैं इसी बनाने के लिए मैंने यहां दो बारी प्याज काट लिया है और 2 टमाटर काट लिया और 2-3 हरी मिर्ज को काट लिया है अब हम इसमें नमक डाल देंगे नमक आप अपने टेस्ट के एक वाडिंग पर में ज़यादा डाल सकते हैं अच्छी तरीकी से मिला लेंगे सबसे पहले तो आप हरी मिर्ज को अच्छे से मिक्स कर लें सबी चीजों को हम मिला लेंगे और ये हमारी सेंडविच की स्टफिंग तयार हो गई है इसी थोड़ा सा और स्पाइसी बनाने के लिए इसमें हम आधी छोटी चमज लालमेज पाउडर डाल देंगे ताकि ये खाने में और स्पाइसी हो जाए और चटपटा भी लगे स्टफिंग हमारी बन के तयार हो गई है ये देख सकते हैं इसमें आपको एक्षा कुछ भी डालने की जरुवत नहीं है और यहां मैंने आठ ब्रेट की स्लाइस लिए अब हम इसमें प्याज टमाटर के स्टफिंग लगा देंगे अच्छी तरीके से फैला दे अब हम इसके उपर सेकेंड पार्ट रख देंगे और ये हमारी एक सैंडविच बन के तयार हो गई है इसी तरीके से हम सारे सैंडविच को बना के तयार कर लेंगे इसे बनाना बहुत ही आसान होता है और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है आप एक बर बना कर देखेगा आपको जरूर पसंद आएगा और यहाँ मैंने यहाँ देख सकते हैं चार सैंडविच बना के तयार कर लिया है अब हम इसे सेखने के प्रोसेस में चलते हैं इसे सेखने के लिए मैंने गैस पे एक पैन रख दिया है अब हम इसमें थोड़ा सा ओयल डाल देंगे अगर आपके पास घी या बटर कुछ भी हो जो भी आप खाना पसंद करते हो डाल सकते हैं अब हम इसके उपर ऐसे सैंडविच रख देंगे एक बार में जितना पैन में आ जाए उतना रख दें और इसे ऐसे ही सेख लें कम से कम दो से तीन मिनट के लिए एक साइट से सेख लें उपर भी थोड़ा सा ओयल या बटर घी जो भी आपको पसंद दो लगा सकते हैं जब यह एक साइट से सिख जाए तब हम इसे पलट लेंगे और यह देख सकते हैं सैंडविच एक साइट से सिख गई है अब हम इसे पलट लेंगे और यह देख सकते हैं कितने अच्छी से सिख गया है कलर भी आगया है गोल्डेन ब्राउन हो गया है इसी तरीके से हमें दूसरे साइड से भी सेख लेना है मैंने सारे सैंडवेज को पलट लिया है अब हम इसे दो मिनट के लिए ऐसे ही फिर से सेख लेंगे और पूरे दो मिनट हो चुके हैं और ये हमारी सेंड्विच दोनों तरफ से सिख गई है देख सकते हैं ओनियन टोमेटो सेंड्विच बन की तयार है गर्मा गरम हम इसे सर्व करेंगे अब मैं आपको इसी काट की भी दिखाती हूं एक सेंड्विच को दिखाती हूं मैं आपको काट की ये सेंड्विच ऊपर से क्रिस्पी भी है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी है रिदेख सकते हैं प्याश टमाटर कितने अच्छे से इस्टफ हो गया है और ये हमारी ओन्विच खाने के लिए बिल्कुल तयार है आप इस सेंड्विच को एक बर बना कर जरूर ट्राइ केजिएगा सभी को बहुत पसंद आएगा वीडियो अच्छे लगे हो तो उसे लाइक केजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर केजिएगा मिलते हैं ऐसी ही एक नई मज़ेदार रेसीपी के साथ तब तक के लिए वाइब है थैंक्यू फ्रेंड्स